Hello friends, circle of education welcomes you. Englishliterature writer की सीरीज़ में हम shakespeare को कवर कर रहे हैं, जिसमें हम इनकी बायोग्राफी को ऑलरेडी बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लें, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी होने वाली वीडियो है। तो shakespeare के बायोग्राफी डिस्कस करने के बाद अब हम इनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स डिस्कस करते हुए चलेंगे और इसके बाद जो है हम shakespeare के वर्क को बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एग्जाम में कई बार देखा गया है कि क्वेश्चन shakespeare के वर्क पे डायरेक्ट ना आकर के इनसे रिलेटेड फैक्ट्स पे बन जाते हैं, तो इसीलिए हम shakespeare को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो shakespeare की ये सीरीज़ थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, नोट्स समझ आ रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करें, आपके जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम shakespeare के फोलियो के ऊपर बात करेंगे, जिसपे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन बन चुके हैं। तो फोलियोज क्या होते हैं आइए देखते हैं। तो shakespeare के जो वर्क थे वो पब्लिश हुए थे सिक्सटीन्थ एंड सेवनटीन्थ सेंचुरी में, क्वार्टो और फोलियो के फॉर्मेट में। ये क्या होते थे, एक वॉल्यूम होती थी जिसमें इनके कंबाइंड वर्क जो है वो सारे पब्लिश हुआ करते थे। या आपको इजी लैंग्वेज में अगर मैं समझाऊं तो इनके सारे वर्क्स का जो एक कॉम्बिनेशन था वो एक वॉल्यूम में पब्लिश हुआ था, उसी को फोलियो और क्वार्टो कहते हैं। इनके बस साइज में डिफरेंस होता है, फोलियोज जो हैं वो बड़े होते हैं और क्वार्टो जो होते हैं वो रफली इनके हाफ साइज के होते हैं। आपको ये याद नहीं करना है, ये मैंने खाली आपको समझाने के लिए बताया है। तो shakespeare का पहला फोलियो जो है वो पब्लिश हुआ था 1623 में। ये इंपॉर्टेंट है कि पहला फोलियो कब पब्लिश हुआ, 1623 में। इसको पब्लिश करने वाले कौन थे, John Heminges and Henry Condell. ये आपको याद रखना है। ये दोनों कौन थे, shakespeare के फ्रेंड्स थे और साथ में ही एक्टिंग करते थे shakespeare के। तो पहला फोलियो जो है पब्लिश करने वाले कौन थे ये आपको याद रखना है। पब्लिश कब हुआ, 1623 में। और पहले फोलियो में कितने प्ले थे, इस पे बहुत बार क्वेश्चन बना है, तो ये आपको याद रखना है कि फर्स्ट फोलियो में 36 प्लेस थे। कौन से प्ले जो थे वो इंक्लूड नहीं थे फर्स्ट फोलियो में, तो वो है Pericles and Prince of Tyre. First folio का टाइटल क्या था, Mister William Shakespeare's comedies, histories and tragedy. और फर्स्ट फोलियो डेडिकेट किसको किया गया था, विलियम हर्बर्ट। ये चीज़ें जो हैं आपको याद रखनी है।
टोटल कितने फोलियोज पब्लिश हुए थे Shakespeare के? आपका आंसर होगा चार। आइए इन चारों की सीरीज़ देख लेते हैं। तो 1623 में पहला फोलियो आया था, जो कि Shakespeare की डेथ के सात साल बाद आया था। पब्लिश करने वाले हेमिंग्स एंड कॉन्डिल थे। सेकंड फोलियो आया था 1632, ये आपको याद रखना है। और इसको याद रखने का आसान तरीका आप ऐसे देख सकते हैं कि पहला 1623 है तो लास्ट के टू डिजिट जो हैं उनको आपको आगे पीछे कर देना है, तो वो 1632 जो है वो सेकंड फोलियो हो जाएगा। थर्ड फोलियो आया था 1663 में और फोर्थ फोलियो जो आया था वो आया था 1685 में। अब कई बार एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिला है कि ऐसा कौन सा प्ले था जो किसी भी फोलियो में पब्लिश नहीं हुआ था, तो आपका आंसर होगा the to Nobel kinsman. ये किसी भी फोलियो में पब्लिश नहीं हुआ था और ये प्ले जो है पहली बार पब्लिश हुआ था 1634 में। तो अब तक तो हमने बात करी Shakespeare के फोलियोज के बारे में। बात करें अगर Shakespeare के क्वार्टो की, तो इसमें 19 प्लेस जो है वो Shakespeare के पब्लिश हुए थे और ये फर्स्ट फोलियो से भी पहले जो है पब्लिश हो गया था क्या Shakespeare का क्वार्टो, जिसमें 19 प्लेस थे। तो ये तो हो गए Shakespeare से फोलियो से रिलेटेड पॉइंट्स। चलिए अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि Shakespeare के जो भी प्लेज रहे हैं उनके Chief सोर्सेज क्या हैं, क्योंकि बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन जो है इस पे बना है। तो Shakespeare के जो हिस्टोरिकल प्लेज थे, जैसे कि Henry four, Henry five, Henry six, Henry eight, ये जो हेनरी की सीरीज थी, Richard second and Richard third, King Lear, Macbeth, Cymbeline, ये सारे क्या हैं, Shakespeare के हिस्टोरिकल प्लेज हैं। इनका सोर्स क्या रहा था? रफेल की क्रॉनिकल्स रही थी, जिसका टाइटल था a record of the history of Scotland, England and Ireland. तो Shakespeare के हिस्टोरिकल प्लेज का जो बेस रहा है वो क्या रहा है? रफेल की क्रॉनिकल्स का, ये आपको याद रखना है। सेकंड मेजर सोर्स रहा है बोकैसियो का। बोकैसियो कौन थे? एक इटालियन राइटर थे और इनके कुछ वर्क का इन्फ्लुएंस हमें Shakespeare के कुछ वर्क्स में देखने को मिलता है, जैसे कि all well that ends well, Cymbeline, the two gentleman of Verona. Third source की बात करें अगर तो सैक्सो ग्रामेटिकस, इन्होंने एक वर्क लिखा था जेस्टा डेनोरम, जिसमें स्टोरी थी हेमलेट की, और इसको माना जाता है कि ये Chief सोर्स रहा है Shakespeare की हेमलेट का। हेमलेट के और भी सोर्सेज रहे हैं, वो जब हम हेमलेट को डिटेल में डिस्कस करेंगे तो देखेंगे। प्लूटार्क जो है एशियंट ग्रीक हिस्टोरियन और फिलोसोफर रहे हैं, और Shakespeare के जो रोमन प्लेज रहे हैं जैसे कि Antony and Cleopatra, Coriolanus, Julius Caesar, the Timon of Athens. तो ये जो रोमन प्लेज रहे हैं, इनका जो सोर्स रहा है वो प्लूटार्क के वर्क रहे हैं। अनदर सोर्स की बात करें अगर तो वो है आर्थर ब्रुक। इनकी एक पोयम थी the tragical history of Romeo and Juliet. ये जो है मेजर सोर्स रहा है Shakespeare की रोमियो जूलियट का। कुछ ऐसे वर्क भी थे जिसमें Shakespeare के ओरिजिनल प्लॉट्स हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि Love's Labour's Lost, a Midsummer Night Dream, the Merry Wives of Windsor and the Tempest. तो चलिए आज की इस वीडियो को हम यहीं कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम Shakespeare से रिलेटेड और इम्पोर्टेंट facts देखते हुए चलेंगे। तो आपको सीरीज़ कैसी लग रही है, नोट्स समझ आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, आपके जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.